Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं इस कार की बात नहीं करने वाला हूँ, आज मैं टाटा मोटर्स की बात करने वाला हूँ। जितनी भी पीवी व्हीकल्स हैं, मींस पैसेंजर व्हीकल्स हैं, तो उनके बारे में बात करने वाला हूँ टाटा मोटर्स की एंड हुंडई की। तो टाटा मोटर्स ने बीट कर दिया है हुंडई को दिसंबर के महीने में। वो आपको बताता हूँ कैसे। ये देखिए, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा Tata Motors passenger vehicle business sets new milestones in December 2021 N S E two point five five percent delivered रफली three five three double zero units compared to 32312 units dispatched by Hyundai Motor India. Tata Motors shipped about 99,000 automobiles from October to December, bringing the total number of vehicles sold in 2021 to 3.31 lakh. And अगर मैं बात करूं टाटा मोटर्स की सेल्स की दिसंबर में पीवी व्हीकल्स की, तो लास्ट ईयर 2020 की, तो उस दिन उस टाइम कुछ 25,000 करीब थी एंड इस साल कुछ मतलब 24,000 करीब थी एंड 21 में दिसंबर में कुछ 35,000 करीब है। तो 11,000 प्लस व्हीकल्स सेल्स हुई हैं टाटा मोटर्स की, because Punch भी लॉन्च हुई है एंड अल्ट्रोज तो बहुत बिकी रही है because hot हैच है, बेस्ट हैच है। एंड जब लोग टेस्ट ड्राइव ले रहे हैं टाटा की कार्स का एज़ कंपेयर टू हुंडई की एंड मारुति की कार्स की, तो उनको भी पता चल रहा है कि हाँ लेने लायक है अल्ट्रोज वगैरह, ये सब उनसे बेटर है। ठीक है, तो लोग ड्राइव करने के बाद अल्ट्रोज पिकअप कर रहे हैं आई ट्वेंटी वगैरह के ऊपर पे। ठीक है, तो वो सब तो अलग बात है, बट काफ़ी अच्छा लगा देख के कि टाटा मोटर्स ने बीट किया हुंडई को एंड दिसंबर में सेकंड नंबर पे लार्जेस्ट कार मेकर बनी ब्रांड में। ठीक है, तो गाइस यहीं एंड करते हैं वीडियो को। यही मैं आपको बता रहा था कि हुंडई ने दिसंबर के महीने में 32,000 करीब व्हीकल को डिस्पैच किया है, बट टाटा ने 35,000 करीब को डिस्पैच किया है। So that is very great. Overall sales 3.31 lakh इस साल की 2021 की टाटा मोटर्स की, वही पैसेंजर व्हीकल्स की, तो काफ़ी अच्छी बात है। सो एंड करते हैं व्लॉग को यहीं पे। Thank you so much for watching. अगर अच्छा लगे वीडियो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करेगा, मैं अच्छे अच्छे कंटेंट लाते रहूँगा एंड कार के रिव्यूज़ लाते रहूँगा। Thank you so much.